अब सीधा आईपीएल खेलेंगे स्काई, यानी कि Suryakumar Yadav अब सीधा आईपीएल में नजर आएंगे। क्या इंडिया का वर्ल्ड कप अब आईपीएल के भरोसे है? टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होना है इस दो हज़ार चौबीस में। वेस्ट इंडीज और यूए, यूएसए मिलकर होस्ट कर रहे हैं। ऐसे में टीम इंडिया पूरी तैयारियों में लग रही थी, पर बड़े खिलाड़ी बाहर हो गए। रोहित शर्मा, विराट कोहली ने साउथ अफ्रीका वाली टी ट्वेंटी सीरीज नहीं खेली है और अब Suryakumar Yadav अगली सीरीज से बाहर हो गए हैं। बड़ा अपडेट आया है। बड़ा अपडेट ये है कि उनकी जो इंजरी थी, एंकल सेकंड रेंज का उनका जो एंकर है वो टीयर हुआ है, यानी कि टूट गया है, जिसकी वजह से अब Suryakumar Yadav Afghanistan वाली होम सीरीज से बाहर हो गए हैं। कुल मिला के छह मैच थे हमारे पास, तीन साउथ अफ्रीका के पास के साथ खेलने थे, उसमें Suryakumar Yadav खेले, कप्तानी की, शतक लगाया, ताबड़तोड़ फॉर्म दिखाई। दो मैच में एक में पचासा जड़ा, एक में शतक जड़ा। दो ही मैच हम खेल पाए, एक पानी में धुल गया, बचे तीन तो उनसे भी Suryakumar Yadav बाहर हो गए हैं। Suryakumar Yadav ने साउथ अफ्रीका में जब ये सीरीज हो रही थी उसमें चोटिल हो गए थे, उनका पैर मुड़ गया था और वो दो लोगों के सहारे लेकर उनके कंधे पर मैदान से बाहर गए थे। उनकी कप्तानी में टीम इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ चार एक से टी ट्वेंटी सीरीज जीती थी, जिसके बाद साउथ अफ्रीका के खिलाफ इंडिया ने पहला मैच बारिश में धुलने के बाद एक एक से सीरीज ड्रॉ की। अब उनकी चोट को लेकर बड़ा अपडेट सामने आया। जानकारी के मुताबिक, रिपोर्ट्स के मुताबिक टीम इंडिया की अगली सीरीज से Suryakumar Yadav बाहर हो सकते हैं। बाहर होने का मतलब यह है कि ग्रेड टू का जो टीयर है उनके एंकल में, Suryakumar Yadav के एंकल में ग्रेड टू का लिगामेंट टीयर हुआ है, जिसके मुताबिक वो इंडिया और अफगानिस्तान के बीच होने वाली तीन मैच की टी ट्वेंटी सीरीज से बाहर होंगे, ये हो सकते हैं। ग्यारह से सत्रह जनवरी तक ये सीरीज इंडिया में खेली जानी है और ऐसे में इस सीरीज से बाहर होना बड़ी दिक्कत है, क्योंकि हार्दिक पांड्या पहले से ही इस सीरीज से चोट की वजह से बाहर थे। ऐसे में एक के बाद एक दो स्टार खिलाड़ी टीम इंडिया से बाहर हो जाएंगे, क्योंकि हार्दिक पांड्या अभी तक फिट नहीं हुए हैं। तो ये लगभग लगभग तय माना जा रहा है कि आईपीएल के भरोसे है अब टीम इंडिया का वर्ल्ड कप। क्यों? क्योंकि अब तो एक अपडेट ये भी है कि हार्दिक पांड्या भी आईपीएल नहीं खेलने वाले, ऐसे में मुंबई फंस गई है। आपने तमाम घर में आग लगाई कि भैया कोई बात नहीं, हमको ये चाहिए चाहिए, उसके बाद वो खिलाड़ी इंजर्ड हो गया। ना खुदा मिला ना विसाले सनम, ना इधर के रहे ना उधर के हम, कुछ ऐसा एमआई का हाल है। लेकिन बात यह है कि अगर एमआई के साथ साथ अब Suryakumar Yadav भी दिक्कत में आ गए और इसके साथ दिक्कत में आ गई टीम इंडिया, क्योंकि अगर दो दो खिलाड़ी आईपीएल में भी दिक्कत आ जाती है कुछ, तो सिर्फ उसी के भरोसे रह जाएंगे दोस्त। आप ये देखिए ना, Suryakumar Yadav अगर अपडेट देते हैं तो सात, सात हफ्ते के लिए Suryakumar Yadav बाहर हुए हैं, उसके बाद वो एनसीए में रहेंगे, रिपोर्ट वहीं पे करेंगे, यानी अब सूर्य सीधा सीधा आईपीएल 2024 में वापसी करेंगे। आईपीएल में वो अपनी टीम Mumbai Indians के लिए खेलते हुए नजर आएंगे। आईपीएल को लेकर भी रिपोर्ट सामने आनी शुरू हो गई कि 22 मार्च से ये टूर्नामेंट शुरू होगा। ऐसे में ऐसे में ये माना जा रहा है कि अगर सात हफ्ते सात हफ्ते Suryakumar Yadav बाहर रहते हैं तो मतलब वो उससे तो बाहर है अफगानिस्तान सीरीज से। दूसरी चीज और दिक्कत ये है कि अगर आईपीएल के दौरान तक वो फिट नहीं हो पाते हैं या फिर खुदा ना खास्ता आईपीएल में कुछ ऊपर नीचे हो जाता है तो टीम इंडिया को बड़ा झटका लगेगा, क्योंकि टी ट्वेंटी फॉर्मेट में Suryakumar Yadav की रुतबे के खिलाड़ी कितने खतरनाक खिलाड़ी हैं ये हम सब जानते हैं। टी ट्वेंटी फॉर्मेट में वो दुनिया के नंबर एक बल्लेबाज हैं। ऐसे में टीम इंडिया बिल्कुल नहीं चाहेगी कि वो अनफिट हो या फिर खाली खाली आईपीएल के भरोसे हम वर्ल्ड कप में जाएं। आपको क्या लगता है, क्या Suryakumar Yadav को आईपीएल में कुछ मैच स्किप करने चाहिए, पूरा आईपीएल खेलना चाहिए ताकि वर्ल्ड कप के लिए प्रिपेयर हो सके? मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो उसे लाइक और शेयर जरूर करें। जाते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाएं।